इस घटना में सबसे बड़ा अपराद सिर्फ ये नहीं है कि गैंग रेप हुआ और हत्या हुए ये निर्शंस अपराद है लेकिन उसके बाद जो हुआ वो और भी बड़ा अपराद है कि लड़की को इस तरह से आधी रात को जला दिया गया मा को चेहरा नहीं देखने दिया गया परिवार से जूते स्टेट्मेंट दिलवाए गये और उसके बाद उन्हें दबाया गया धंकाया गया मैं समझता हूँ, ये सारी घटना करम नहीं हो सकता था अगर दो चीजें नहीं होता है उब से तो शायद कोई न बचा पाता, लेकिन उसके बाद जो हुआ वो दलित के साथ ही हो सकता और किसी के साथ है और दूसरा उत्तर प्रदेश प्रशासन ने जैसा व्यवार किया है जब तक उपर से मुख्यमंत्री का वरद हस्त ना हो जब तक उनका आशीरवाद ना हो उनका आदेश ना हो तब तक मजाल नहीं है कि डियम ऐसे काम कर सके इसलिए सिर्फ मानवता का हनन नहीं ये लोक के तंत्र का हनन है ये सम्मिधान का हनन है और इसलिए कम से कम शुरुआती तोर पर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री को इस्तिपा देना है